हाय फ्रेंड्स, आज मैं आपको पेटिस कैसे बनाना दिखाऊंगी। ये आर्मी में मुझे सिखाया, वो सिखाने वाला बता रहे, उस टाइम में वीडियो खिंचा है। उसके लिए आधा के जी मैदा है, ट्वेंटी फाइव ग्राम्स साल्ट ले लिया। आटा में साल्ट भी डाल के मिलाना है। उसके बाद ये घी बोल रहे, लेकिन ये क्रॉस घी करके बोल रहे, पेटिस का घी बोलते तो मार्केट में दे देगा, वो तो 250 ग्राम्स ले लिया। One and half cup, half cup तो मेजरमेंट कप से हाफ कप ऑयल ले लिया। इसको क्रॉस घी बोलते हैं, मिक्स्ड घी बोलते हैं, आप मार्केट में पूछते तो दे देगा वो तो। ये सारे उसकी मिलाने में सब कुछ हो जाती है, अच्छे से मिलाते तो पेटिस भी अच्छे से लेयर आ रहे। आप अच्छे से मिलाओ देख के। वो तो एक्सपीरियंस वाला ना, उसकी वजह से थोड़ा अच्छे से कर रही थी। हमको सीखने के लिए लेकर आई थी बाहर से, वो सिविल सिविल से आई थी ये तो आर्मी में सिखाने के लिए। देख लो कैसे मिला रहे। ऐसे पूरा हाथ से रगड़ रगड़ के मिलाना पड़ता है, अच्छे से मिलाना है। वो स्मूथ होने तक मिला के वो ज़्यादा स्मूथ हो गया, उसको ऐसे डो बना के उसके ऊपर हाथ से लेके थोड़ा सा एक चम्मच ऑयल अप्लाई किया है, तेल अप्लाई करने के बाद उसको बंद करके एक पन्नी में रख के बंद करके 10 मिनट साइड में रख दिया है। उसमें लेयर के लिए 300 ग्राम्स घी ले लिया, वो क्रॉस घी बोल रहे हैं। उसको लेके ये घी को भी अच्छे से स्मूथ करना है। बीच बीच में हाथ को तेल में डिप कर रहे, डिप करके हाथ से उसको ज़्यादा स्मूथ कर रहे। इसको कितना स्मूथ करते तो उतना पेटी से लेयर्स अच्छे से बनते करके बता रहे। अच्छे से देख के बनाना है, आप बनाना चाहते तो। घी को भी अच्छे से स्मैश करके स्मूथ सा बना के रख दिया। बाद में वो डो लेके हम पहले आटा मिला के रख दिया ना, उसको लेके पेटिस बना रहे।
देख लेना वो कैसे कर रहे वैसे ही करना है। हमको मार्केट में कैसे बनती हो पता नहीं है, उसकी वजह से वो बन रहे, देख लेना अच्छे से पता चलेगा। अभी हम स्मूथ करके रख दिया ना, वो घी को इसके ऊपर अप्लाई करना है। हम 300 ग्राम्स ले लिया घी, वो पूरा इसके ऊपर अच्छे से स्प्रेड करके उसको फोल्ड करना है। ये फोल्डिंग भी अच्छे से देख लेना है, उसमें भी हो जाती है लेयर्स। ये घी के ऊपर भी डिपेंड होती है, घी तो ज़्यादा स्मूथ होना है। ये हमारे घर में यूज़ करते नहीं, वो घी यूज़ नहीं करना है। डालडा बोलते हैं वो भी नहीं होते करके बोल रहे, ये तो क्रॉस घी बोल रहे, पेटीज का घी भी बोलते हैं, यही ज़रूरी यूज़ करना है। अभी इसको हम ऐसे फोल्ड करना है। फोल्ड करने के बाद वो लेयर को थोड़ा प्रेस करो, वो अच्छे से सेट हो जाती है। ऊपर आटा डाल के रख देना ना, नहीं तो ये साइड तो अच्छे से सेट नहीं होती है। आटा डालते तो किसी आ, ऐसे चिपकेगा नहीं है, अच्छे से आ जाती है। अभी इसको पन्नी में बांध के 10 मिनट वैसे छोड़ देना है। 10 मिनट के बाद फिर एक लेयर बनाना पड़ता है। ये फर्स्ट वाला लेयर है। ये एक पन्नी में रख के उसके ऊपर कपड़ा भी रख के बंद कर देना। और 10 मिनट के बाद निकाल के उसको फिर दूसरा लेयर बनाना है। अभी दूसरा लेयर कर रहे हम, फर्स्ट लेयर कैसे किया वैसे, लेकिन बिना घी के सेकंड लेयर बनते हैं। फर्स्ट लेयर में घी डाला है, ये लेयर में घी की ज़रूरत नहीं है। वैसे प्लेन सा फोल्ड करना है बना के, पूरा इक्वल से रोल करना है, आधा मोटा आधा पतला नहीं करना है। इवन से स्प्रेड करके उसके बाद उसको दूसरा लेयर बनाएगा। नहीं, ये तो सेकंड लेयर है। फर्स्ट हम घी डाल के एक लेयर डाला है, ये दूसरी बार घी नहीं डाला है। ऐसे प्लेन सा फोल्ड कर रहे, ऐसे फोल्ड करके अभी इसको भी 10 मिनट रेस्ट देना है।
फिर इसके ऊपर थोड़ा आटा डाल के फिर पन्नी में रख के दस मिनट वैसे छोड़ दो। उसके ऊपर कपड़ा भी रख देना है। वो कितना टाइम वैसे रखते तो उतना टाइम स्मूथ तो अच्छे से सेट हो जाती है आटा। उसके लिए रख देती है, लेयर्स भी अच्छे से बन जाती है। वो दस मिनट होने के बाद निकाल के उसको अच्छा से इक्वल से बेलना है। इसको बना के फ्रिज में भी रख सकती है। फ्रिज में रख के उस आ, हम कब बनाना चाहते तो उस टाइम वो निकाल के उसके अंदर आलू की सब्ज़ी बना के आ, मसाला भर के बना बना लो, अच्छी होती है। अभी तो पेटिस की शेप में कट कर रहे। हमको आधा केजी में सिक्सटीन पीसेस आ गई थी। ये वेस्ट हो गया ना साइड। आधा केजी मैदा ले लिया, उसमें सिक्सटीन पेटिस बन गया। हमको चाहे तो एक ही बार बना सकते हैं, नहीं तो उसको फ्रिज में स्टोर करके हम कब चाहिए तो, लेकिन एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करना पड़ता है। उसके ऊपर भी आटा डालना है, वो नहीं चिपकेगा, अच्छे से सेपरेट हो जाती है। अभी इसको निकाल के ये एक ट्रे में रख के स्टोर कर सकती है, नहीं तो आप आ, वो आलू की मसाला भर के बना सकते हैं। सारे पेटिस बनाई थी, वो सबको एक के ऊपर एक रखना है। उसके बाद वो लेके अलग से थोड़ा सा बेलना है, ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है, थोड़ा हल्का सा बेलना है। ऐसे सारे बेलने के बाद एक साइड रख के आलू आलू में पूरा मसाला मिला के पीनट है, आलू स्टफ़ पूरा होती ना मसाला, वो भराना है। हमारी प्रिपेयर्ड आलू की सब्जी इसके अंदर रख के उसको फोल्ड करना है। ये तो सिंपल वाला फोल्डिंग है, आपको चाहिए तो आप कैसे भी फोल्ड कर सकती है। ये सिंपल सा दिखा दिया। एक साइड एज को लेके दूसरे साइड ऐसे चिपकाया, कुछ नहीं लगाया, ऐसे प्लेन से रख दिया। देख लो, तीन उंगली से ऐसे एक बार दबाओ, सेट हो रहे। उसके बाद ये तो बेक करने के लिए ट्रे में रखना है। ये तो ओवन में कर रहा हूँ।
ये बेक करने का टाइम पहले आप ऊपर अंडा की एग से भी ऊपर पॉलिश मार सकते, नहीं तो दूध भी डाल सकते, ये तो पानी डाल रहे, घी भी अप्लाई कर सकते, अंडा से अच्छा वाला कलर आएगा करके बताया। आप पानी नहीं डालना, अब घी है, ऑयल है, एग है, किस इसी में कोई चीज़ डाल देना। हमारी एग पफ तैयार हो गया। Subscribe my.